शक्ति फार्म में जमीन के रास्ते को लेकर वीरेंद्र मंडल को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। कुछ इसी तरीके का एक मामला गुरुग्राम शक्ति फार्म में भी आया है, जहां एक गृह स्वामी वीरेंद्र मंडल का कहना है कि नक्शे में खेत में जाने के लिए रास्ता था, लेकिन मिट्टी को रास्ते में ही फैलाकर उस पर धान एवं तरह तरह की फसलें लगा दी गई, जिससे खेत में जाने का रास्ता बंद हो गया। अब हमें अपने खेत में जाने के लिए भारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। हालांकि इस परेशानी से प्रशासन को कई बार अवगत कराया गया, लेकिन प्रशासन का कोई भी अधिकारी इस तरह किसी भी कार्रवाई को करने के लिए तैयार नहीं है। कुछ दिनों पूर्व में पटवारी महोदय ने बताया था कि आपके रास्ते का कोई भी नक्शा नहीं है, इसलिए हम आपको रास्ता नहीं दे सकते। इसी कारणवश आज मीडिया के माध्यम से मैं बताना चाहता हूं कि रास्ते को लेकर हम सभी लोग काफ़ी परेशान हैं। जब हमें सरकार के द्वारा यहां बैठाया गया था, उस समय यहां पर सड़क नक्शे में थी, मगर अब यह रास्ता फसल करके बंद कर दिया गया है। यह काम हमारे पड़ोस के खेत वालों ने किया है। जब तक हम यहाँ से निकलना चाहते हैं, लेकिन वह हमसे लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। आपसे निवेदन यह है कि रास्ता पुनः खोला जाए और हमारे आने जाने के लिए रास्ता बनाया जाए, क्योंकि बरसात के समय बच्चे स्कूल भी नहीं जा पाते हैं। इसे आपसे निवेदन है कि हमारी समस्या का समाधान किया जाए।
मैंने सरकार बोले तो प्रशासन को मैंने कई बार एप्लीकेशन दिया, डीएम, एसडीएम, पटवारी जी, ठीक है, सभी को एप्लीकेशन दिया। एप्लीकेशन देने के बाद भी कोई हमारी सुनवाई नहीं है। हमारी ये पुश्तैनी ज़मीन है। अ, मेरे पिताजी का नाम वीरेंद्र मंडल और चाचा का नाम धीरेन्द्र मंडल, सन ऑफ हरिवार मंडल। मैं उनका लड़का हूँ वीरेंद्र मंडल का। और मैं ये कह रहा हूँ, जब हमें पाँच एकड़ ज़मीन दिया गया है, ठीक है, तो हमें रोड भी हमें दिया गया था और रोड को जबरन काट लिया, जो कि मैं अपना एविडेंस जो है मैं रुद्रपुर डीएम ऑफिस से लेके आया हूँ। ये रहा उसका मैप। और पटवारी जी आए थे मौके पे, आने के बाद उन्होंने मैप भी देखा। देखने के बाद फिर उन्होंने ये कहा कि देखिए हमारे रिकॉर्ड में रास्ता नहीं है, तो इस वजह से हम कुछ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। ये हमने एप्लीकेशन दिया, ये कई सारे एप्लीकेशन मेरे पास हैं, ठीक है। ये मैंने डीएम को लगाया, डीएम साहब को, सॉरी, ये एप्लीकेशन सारे जिला अधिकारी को भी मैं हमने लगाया है, एसडीएम साहब को, या एसडीएम साहब को लगवाया था एप्लीकेशन, ठीक है। इस तरीके से कई एक बार हमने एप्लीकेशन लगाया है। अभी हमारा तो ऐसा है कि ना हम ट्रैक्टर लेके जा सकते हैं, ना जुताई कर सकते हैं, ना अपना फसल निकाल सकते हैं। मेरे खेत में एक परिवार रहता है, मेरी बुआ, ठीक है, उनके छोटे छोटे बच्चे हैं, उनको आने जाने में बहुत ज़्यादा परेशानी है, ठीक है। स्कूल जाने में, स्कूल से आने में, और दूसरे के मेड़ से जाते हैं तो उन्हें बड़ा ही दिक्कत और बातें सुननी पड़ती हैं।
मेरा प्रशासन से यही नम्र निवेदन है कि हमें जल्द से जल्द हमारा रास्ता निकालने की कोशिश, कृपा करें। धन्यवाद।
सर रोड तो हम नक्शे नक्शा देखने का एक बार गए हैं। पटवारी लोग ये बताते कि ये नक्शे में तो कुछ रोड है, फ़िलहाल इसको कोई नंबर नहीं है। नंबर नहीं है रोड ये गाँव के, ये हमारे खेत के निकासी तक नहीं हो पा रहे हैं और गाँव के किनारे से रोड वहीं तक की सीमित है और आगे के लिए कोई रोड है नहीं। अब इसीलिए हमने गए थे तो वो पटवारी लोग कह रहे कि ये रोड का तो कोई नंबर नहीं है, इसमें हम कोई दखल अंदाज़ा नहीं कर सकते हैं। हाँ सर, वो उसी टाइम तो नक्शे में रोड थे।
तो अब क्या कह रहे हैं अधिकारी लोग पटवारी?
पटवारी लोग ये कह रहे हैं कि यहीं पे रास्ता तो हम इसको कोई नंबर नहीं है, इसको कोई हम सहमत नहीं दे सकते हैं। तो देख का एक बार हमने लाए भी हैं, देख के भी गए हैं। अब एसडीएम साहब को, डीएम साहब को भी हमने सुनवाई किया है तो एप्लीकेशन दिया है तो उधर से
एप्लीकेशन दिया है।
शासन प्रशासन से आप क्या चाहते हो?
हम तो कहते हैं कि जो कि रास्ता हमारा खेत खेत से निकालने के लिए रास्ता हमको चाहिए तो प्रशासन ऐसा है कि हम हमारा जो रोड चाहिए तो वो रोड अगर निकल जाए तो वो अच्छा ही है। तो हम।
सरकार ने हमें ज़मीन दी है, वो रोड चाहिए हमें। हमें तो बीच में बिठा रखा है, वो वाला रोड हमें चाहिए जैसे भी। सरकार से यही उम्मीद है कि हमारा रोड बन जाए। हमारा फ़सल बर्बाद हो रहा है, बहुत नुकसान हो रहा है, हमारा घर यहाँ पे है, कोई जाने आने के लिए कोई रास्ता नहीं दे रहे, सब लोग मना कर रहे हैं। मेड़ पे जाते हैं सब लोग डांटते हैं, उल्टे सीधे बोलते हैं।
क्या नाम है आपका?
सुनीता राय। हमें तो दिक्कत बहुत सारा है, जाने आने में तो बहुत परेशानी हो रही है, बहुत ज़्यादा। बारिश के टाइम में तो कपड़े वपड़े ऊँचा करके वो कीचड़ सना के फिर जाना पड़ता है, बच्चे के लिए बहुत परेशानी है, जा ही नहीं पाते स्कूल में। जितने दिन बारिश रहते हैं उतने दिन तो घर पे ही बैठे रहते हैं, कि निकलने का रास्ता ही नहीं है। हाँ वहाँ से थोड़ी बहुत रास्ता था, अब तो काट लिया, बिल्कुल सब काट लिया सब।
आपकी क्या मांग है?
हमारी यही मांग है कि रोड हो जाए वहाँ से। से। फ़सल के भी ऐसे ही हो रहा है परेशानी।
मेरा नाम मनोज बसाड़ है। मैं गुरुग्राम निवासी हूँ, इनका पड़ोसी हूँ। जब इनका पुनर्वसन में ज़मीन आवंटित किया गया था, तब यहाँ पर रोड था। अब वो रोड बंद हो गया है।